Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys Facebook ad series के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट पब्लिशर लिस्ट। गाइस हम लोग समझने वाले हैं कि ये पब्लिशर लिस्ट क्या होती है और हमें अगर ये समझना है कि जब हम Facebook Ads के ऊपर अपने एड्स रन करते हैं तो वो एड्स हमारे कहां पर, किन पेजेस के ऊपर या किन पेजेस के किन वीडियोस के बीच में जो हमारे एड्स हैं वो दिखाई दिए, अगर हमें ये सारी रिपोर्टिंग लेनी, ये सारी चीज़ समझनी है तो किस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं। गाइस जब कभी हम लोग Facebook Ads के ऊपर अपने कैंपेन्स क्रिएट करते हैं या एडसेट्स जब हम लोग क्रिएट कर रहे होते हैं, वहां पर हमें ऑप्शन मिलता है कि हम हमारे लिए प्लेसमेंट जो है उनको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो वहां से हम लोग प्लेसमेंट तो सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे कि हम इन आर्टिकल्स प्लेसमेंट को सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे हम चाहते हैं कि वीडियोस के बीच में हमारे एड्स दिखे, तो वो सारी चीज़ें तो हम लोग कर लेते हैं। बट किन वीडियोस के बीच में हमारे एड्स दिखे हैं और किन वीडियोस के बीच में हमारे एड्स दिख सकते हैं, मतलब क्या हमें कोई पब्लिशर की लिस्ट मिल सकती है। अब पब्लिशर का यहाँ पर सीधा सा मतलब ये होता है कि जहां पर हमारे एड्स दिखेंगे। जैसे मान लेते हैं कि कोई एक वीडियो है, वो कोई एक पेज है ए, उस पेज के ऊपर वो वीडियो है और वो जो पेज है वो मोनिटाइज्ड है, तो डेफिनेटली अगर वो पेज मोनिटाइज्ड है तो उसके वीडियोस के बीच में हमारा ऐड दिख सकता है, डिपेंडिंग ऑन कि वो वीडियो हमारी टारगेटिंग में बैठता है या जिस टाइप से हमने टारगेटिंग करी उसके हिसाब से उस वीडियो के बीच में जो हमारा ऐड है वो दिख सकता है। फाइन, तो वो पेज जो हो जाएगा वो हमारे लिए हो जाएगा पब्लिशर, राइट। और हम तो हो गए एक तरीके से एडवर्टाइजर्स, क्योंकि हम लोग ऐड रन कर रहे हैं और पब्लिशर वो वाली एंटिटी हो गई जहां पर हमारा ऐड दिखता है। तो क्या हमें कोई फेसबुक ऐसी लिस्ट दे सकता है पब्लिशर्स की जिससे हमें ये पता चल जाए कि देखो इतने सारे पब्लिशर्स जो हैं वो फेसबुक के साथ जुड़े हुए हैं कि डिफरेंट डिफरेंट पेजेस के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर जो हमारे एड्स हैं वो दिख सकते हैं, राइट। हमारे एड्स कहाँ दिख सकते हैं, that is actually publishers list, ठीक है। बट ज़रूरी नहीं है कि सभी पब्लिशर्स के ऊपर आपके एड्स दिखें, आपका बजट हो सकता है बहुत ही छोटा हो सकता है, आपकी टारगेटिंग बहुत छोटी हो, हो सकता है आपने जो इंटरेस्ट सेलेक्ट किए वो डिफरेंट हो। तो ज़रूरी थोड़ी ना है कि दुनिया में जितनी पब्लिशर्स हैं उन सभी पब्लिशर्स के ऊपर जो आपके एड्स दिखेंगे। तो आपको ये भी तो समझना है कि भाई मैं पंद्रह दिन से एड्स रन कर रहा हूं, मैं दस दिन से एड्स रन कर रहा हूं, मुझे ये जानना है कि मेरे एड्स कहां पर दिखे, किन पब्लिशर्स के ऊपर दिखे। तो ये सारी जो चीज़ें अगर आपको ये समझनी है तो सीधे आपको आ जाना पड़ेगा अपने बिजनेस मैनेजर के ऊपर, और बिजनेस सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है ब्रांड सेफ्टी में। ध्यान समझिएगा, आपको जाना है ब्रांड सेफ्टी में, और यहाँ एक ब्लॉक लिस्ट का ऑप्शन होता है, इसके ऊपर जाकर आप मैनेज के ऊपर भी जाएंगे तब भी आप पहुंच जाएंगे। नाउ ये वाला जो हमारा सेक्शन है ब्रांड सेफ्टी का, इसमें अगर आप नीचे देखोगे रिव्यू वाला, रिव्यू में दो चीजें आपको दिख रही हैं यहाँ पर, पब्लिशर लिस्ट, यहाँ पर देखो बड़ा बड़ा सा लिखा हुआ है where your ad could appear, आपका एड कहां दिख सकता है, that is actually publisher list. और जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो आप देखोगे यहां पर आपको पता चल जाएगा प्लेसमेंट के अकॉर्डिंग कि आप फेसबुक इन स्ट्रीम वीडियोस में अपना एड्स दिखाना चाहते हो। तो अगर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि कितने सारे पब्लिशर्स हैं जिनके अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस है वहाँ पर आपका ऐड दिख सकता है। तो ये सारे डिफरेंट पब्लिशर्स हैं। अगर आप इनको और स्टडी करना चाहो तो आप देख सकते हो। ये जो पब्लिशर है ये कंटेंट क्रिएटर मिस्टर बीन है, इसके डेट ये कब एडेड हुआ, एड्स इन लाइव है या नहीं है, ठीक है। और उसके बाद फेसबुक पेज फॉलोअर्स कितने हैं इनके, किस लैंग्वेज का पेज है, न्यू वीडियोस कितने पड़े हुए हैं, ठीक है, व्यूज़ पर वीडियो इनके कितने आ रहे हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। बट इसकी उतनी ज़्यादा डिटेल में आपको ज़रूरत पड़ती नहीं है क्योंकि पब्लिशर लिस्ट तो बहुत ही बड़ी है। आप चाहो तो ये पब्लिशर लिस्ट जो है वो डाउनलोड भी कर सकते हो। ये बहुत ही बड़ी पब्लिशर लिस्ट है। और अगर मैं यहाँ पर बैक करता हूँ, ये तो मैंने एक कैटेगरी ओपन करी थी, आप देख सकते हो यहाँ पर एक लाख छियालीस हज़ार, राइट, चौदह हज़ार यहाँ पर फेसबुक इंस्टेंट आर्टिकल्स के फॉर्म में। यहाँ पर अगर आप देखो तो बीस हज़ार यहाँ पर, लगभग इक्कीस हज़ार के आसपास, राइट। यहाँ पर देखो तो एक लाख के आसपास, यहाँ पर देखो तो नौ हज़ार के आसपास। तो ये काफ़ी बड़ी लिस्ट है, राइट। तो आप जाकर इसमें देख सकते हो कि कौन-कौन से जो पब्लिशर्स हैं वो लिस्टेड हैं। आपको अगर ये समझना है तो आप देख सकते हो। द सेकंड पॉइंट इज जो मैंने आपको बताया था कि अगर आपको डिलीवरी रिपोर्ट देखनी है एक्चुअली हमारे एड्स कहाँ पर दिखें, तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा डिलीवरी रिपोर्ट में। तो मैं अभी तो ये अपने वाले बिजनेस मैनेजर में एक दूसरे बिजनेस मैनेजर में जाता हूँ जहाँ पर कुछ डेटा ऑलरेडी है, रिपोर्ट्स ऑलरेडी हैं, ताकि आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाए। तो गाइज यहाँ से मैं एक दूसरे बिजनेस मैनेजर के ऊपर आ चुका हूँ और अब मैं जाता हूँ डिलीवरी रिपोर्ट्स में। और डिलीवरी रिपोर्ट्स में जैसे ही मैं जाऊँगा यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन होगा कि मैं प्लेसमेंट सेलेक्ट कर लूँ कि किस प्लेसमेंट के ऊपर जो मेरी एड्स दिखी हुई हैं उसके अकॉर्डिंग मेरे को रिपोर्ट देखनी है। तो मैं यहाँ पर मान के चलता हूँ जैसे फेसबुक इन स्ट्रीम वीडियोस, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, राइट। तो गाइज यहाँ पर जैसे आप देख सकते हो मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर पब्लिशर्स हैं, जैसे एक ये पेज है, एक ये पेज है, ये डिफरेंट डिफरेंट पेजेस हैं, राइट। अगर मैं नीचे आऊँ देखो मुझे यहाँ पर जी न्यूज़ का पेज दिख रहा है और जी न्यूज़ एज अ पब्लिशर के ऊपर भी अगर आप देखो तो मुझे 47 इंप्रेशंस मेरे ऐड के हुए। तो मैं अगर और इसको ड्रिल डाउन करना चाहूँ कि जी न्यूज़ में भी किन वीडियोस के ऊपर जो है मेरे 47 इंप्रेशंस हुए वो मैं समझना चाहूँ, तो उसके लिए मुझे क्या करना है, यहाँ पर जो कंटेंट लेवल ब्रेकडाउन है इसके ऊपर आप क्लिक करें और यहाँ पर आपको इसके वीडियोस दिख जाएंगे। देख, देख रहे हो आप, जैसे आपका ये एक वीडियो है, इस वीडियो के बीच में जो है हमें 20 इंप्रेशंस मिले। तो अगर आपको लगता है कि ये वाला जो प्लेसमेंट है ये आपके रिलेवेंट नहीं, you can select this and you can do the add to block list. तो अब ये वाला जो प्लेसमेंट है वो एक्सक्लूड हो जाएगा। तो इस टाइप से आप रिव्यू कर सकते हो चीज़ों को, इस टाइप से आप स्टडी कर सकते हो चीज़ों को कि आपके जो एड्स हैं वो कहाँ कहाँ पर दिखे। तो ऐसी बहुत सारी रिपोर्ट्स होती हैं जिन पे हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, इग्नोर कर जाते हैं, बट ऑप्टिमाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। बट क्योंकि ये लिस्ट इतनी बड़ी होती है कि बहुत सारे लोग ऐसे ही इसको इग्नोर कर देते हैं, बट हाँ ज़रूरी है कि आप इन चीज़ों को भी देखें। सो गाइज आई बिलीव अभी आपको समझ में आया होगा कि ये सारी चीज़ें किस तरीके से काम करती हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.